Hello everyone, welcome to techno Ruhez. आज हम अनबॉक्सिंग करेंगे India's cheapest 4G VoLTE support phone, जिसका नाम है swipe Konnect neo 4G। की प्राइसिंग लगभग से 2800 रुपीज़ की है, जो आपको शॉपक्लू पे मिलने वाला है। ये कोई रिव्यू यूनिट नहीं है, मैंने खुद से ऑर्डर किया हूँ। मुझे बस टेस्ट करना था कि एक्चुअली में 2800 रुपीज़ में क्या 4G VoLTE actually में जो वो काम करता है। तो जी हाँ, ये फ़ोन मैंने यूज़ किया हूँ आज सुबह से लेकर रात तक, और थोड़ा सा मुझे ये फ़ोन अच्छा लगा है। कनेक्टिविटी के इशू रिगार्डिंग अगर मैं बात करूँ तो कनेक्टिविटी काफ़ी अच्छी है, और बाकी के यहाँ पे प्रोज एंड कॉन्स मैं आप लोग को इस फ़ोन के जो वो बता रहता हूँ। तो आप देखेंगे बॉक्स कुछ आपको इस तरीके का मिलता है। ऊपर की तरफ यहाँ पे सामने की तरफ कनेक्ट नियो 4G लिखा हुआ है, और पीछे की तरफ अगर हम देखते हैं तो यहाँ पे आपको फुल स्पेसिफिकेशंस मिलती है इस फ़ोन की। यहाँ पे आपको 1.5 गीगाहर्ट्ज़ का क्वाड कोर का प्रोसेसर मिलता है, आपको 4 इंच की स्क्रीन मिलती है एफ डब्ल्यू वी जी की, 512 एम बी की आपको रैम मिलती है, फोर जी बी की आपको इंटरनल स्टोरेज मिलती है, आपको माइक्रो एस डी कार्ड लगाने का स्लॉट भी मिलता है, और dual SIM four G VoLTE support करता है। जी हाँ, ये इसका फीचर सबसे जो काफ़ी बेटर है मेरे हिसाब से। 5 मेगापिक्सल का रियर कैमरा है, 1.3 मेगापिक्सल का आपको सेल्फी कैमरा है। कैमरा तो एकदम से भूल जाइएगा। हाँ, एंड्रॉइड 6 मार्शमेलो के ऊपर ये फ़ोन आता है, और 2000 एम एच की बैटरी जो कि काफ़ी सफिशिएंट है मेरे हिसाब से। और ज़्यादा यहाँ पे अगर पीछे की तरफ प्राइसिंग की बात करें तो आप देखेंगे यहाँ पे थ्री नाइन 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 की यहाँ पे प्राइसिंग दिखा रही है, जबकि आपको सिर्फ टू थाउजेंड एट हंड्रेड रुपीज़ में शॉप क्लिप पे मिलता है। अब ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते, फटाफट से बॉक्स को ओपन करते हैं। बॉक्स में से हमने इसको डायरेक्टली बाहर निकाल दिया और सब कुछ एक साथ ही जो वो बाहर आ गया, आप देख सकते हैं एकदम से बिखर चुका है। और यहाँ पे हम देखेंगे तो हमारा फ़ोन सबसे पहले तो हमारे सामने है, और काफ़ी छोटा सा फ़ोन है यार। ऑब्वियसली 4 इंच की स्क्रीन है। आ, मैं ऐसे ही कहूँगा 5.5 इंच और 5 इंच ने शादी कर ली है तो 4 इंच यहाँ पे पैदा हो गया, कुछ ऐसे ही मैं कहूँगा। इसकी आपको फुल फिजिकल वो भी दे रहे, तो उससे पहले आपको देखते हैं कि बॉक्स में क्या कुछ मिलता है। तो यहाँ पे आप देखेंगे आपको एक नॉर्मल माइक्रो यूएसबी केबल मिलता है। जी एक चीज़ यहाँ पे एकदम से वियर्ड लगी है, यहाँ पे आप देखेंगे केबल ब्लैक में है और चार्जर जो है वो वाइट है। अब पता नहीं इन्होंने कहाँ से टुकड़े जोड़ के भेज दिए, ये शॉपक्लू की हरकत है या स्वाइप की है मुझे पता नहीं। तो यहाँ पे कुछ इस तरीके का आपको चार्जर मिलता है, चार्जर मिलता है आपको, कुछ यूजर मैनुअल वगैरह मिलता है, और साथ में एक स्क्रीन गार्ड मिलता है जो आप लगा सकते हैं अपने फ़ोन के ऊपर। तो यहाँ पे हम फ़ोन की तरफ आते हैं और आप देखेंगे तो आपको कुछ इस तरीके का डिज़ाइन मिलता है, और यहाँ पे काफ़ी छोटा सा फ़ोन है। जी हाँ, ऑब्वियसली आपको 4 इंच की डिस्प्ले मिलती है। और यहाँ पे आप देखेंगे तो आ, मुझे इसका अगर बॉडी की बात करूँ तो टोटली प्लास्टिक बॉडी में आपको ये फ़ोन मिलता है। सब कुछ इसका प्लास्टिक है, एकदम चीप क्वालिटी का प्लास्टिक मुझे यहाँ पे जो वो लगता है। तो राइट साइड के अंदर तो आपको वॉल्यूम अप एंड डाउन की मिलती है, और साथ में आपको पावर बटन मिलता है, और ये दोनों भी जो तीनों भी बटन है ये तीनों जो एकदम से जो वो प्लास्टिक मटेरियल के। ऊपर की तरफ अगर आप देखते तो आपको यहाँ पे जो वो माइक्रो यूएसबी पोर्ट मिलता है, और साथ में आपको three point five M M audio jack मिलता है। नीचे की तरफ अगर आप देखते तो आपको प्राइमरी माइक होल मिलता है, और लेफ्ट साइड में अगर आप देखते हो तो आपको यहाँ पे जो है वो कुछ भी नहीं मिलता है, एकदम से जो वो प्लेन है। पीछे की तरफ अगर आप देखते हो तो आपको यहाँ पे 5 मेगापिक्सल का रियर फेसिंग कैमरा मिलता है, साथ में आपको एलईडी फ्लैश मिलती है और नीचे की तरफ आपको स्वाइप की ब्रांडिंग मिलती है। और पीछे का जो डिजाइन है वो थोड़ा सा आप देखेंगे एक मैट टेक्सचर टाइप का आपको डिजाइन जो वो यहाँ पे देता है। फ्रंट की बात करें तो आपको यहाँ पे सामने की तरफ ईयरपीस मिलता है, कुछ सेंसर्स मिलते हैं और आपको 1.3 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा मिलता है और नीचे की तरफ आपको तीन टच कैपेसिटिव बटन्स मिलते हैं जो कि बैकलिट नहीं है। यहाँ पे बैक पैनल भी इसका ओपन होता है और मुझे जितना मेरा एडसेंस इनेबल करने में तकलीफ नहीं हुई थी उतना मुझे इसका बैक पैनल ओपन करने में हुई थी। इसके लिए मैंने थोड़ा सा आधा ओपन करके पहले से ही रखा हुआ था। यहाँ पे आप देखेंगे तो इस तरीके का बैक पैनल में आपको पीछे की तरफ बैटरी आप डालते हैं अपनी टू थाउजेंड एम एच वाली, जो कि रिमूवेबल बैटरी है। और साथ में आपको यहाँ पे देखेंगे ऊपर की तरफ एक जो वो सिम स्लॉट जो मिलता है और दूसरा भी जो वो सिम स्लॉट है और दूसरा जो वो माइक्रो एसडी स्लॉट भी है, यानी कि ये हाइब्रिड सिम स्लॉट है। इसी के अंदर आपको दोनों के अंदर अगर सिम चलाना है तो आप डुअल सिम 4G VoLTE वाला सिम चला सकते हैं या फिर एक सिम कार्ड और एक micro SD card. Obviously four GB की स्टोरेज है तो आप तो माइक्रो एसडी कार्ड ही यूज़ करेंगे। अब बात करते हैं फ़ोन की, तो यहाँ पे हमने जो फ़ोन को ऑन कर दिया है और इस तरीके का आपको कुछ डिस्प्ले मिलता है और यहाँ पे डिस्प्ले ठीक है इसका, आप देखेंगे एफ डब्ल्यू वी जी का डिस्प्ले। और वीविंग एंगल्स की बात करते हैं तो आप देखेंगे कुछ इस तरीके का आपको डिजाइन मिलता है। नीचे से अगर देखते हो तो एकदम से फ़ोन जो है वो थोड़ा सा मैं कहूँगा एकदम से ब्राइट हो जाता है। और यहाँ से आप देखेंगे कुछ इस तरीके का आपको ये डिस्प्ले जो वो मिलता है। सामने से आपको डिस्प्ले ओके लगता है, सो सामने की आप फोन देखिए, ज़्यादा होशियारी नहीं करिए, किसी को और आजू बाजू बैठ के मत दिखाइए, क्योंकि इस प्राइस में आपको कुछ इतने भी खास डिस्प्ले देखने को नहीं मिलेगा। अब ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते, सेटिंग्स में यहाँ पे जाते हैं और फटाफट से आपको बता दें कि इसके अंदर कौन सा वर्जन मिलता है। आप अबाउट में जाते हैं तो ऑब्वियसली मैं काफ़ी इसके अंदर मैं कहूँगा बहुत एक्साइटेड था, क्योंकि एंड्रॉयड सिक्स ओ मिलता है। जी हाँ, सिक्स पॉइंट ओ का वर्जन, तो ये यकीन नहीं हो रहा है, अट्ठाईस सौ रुपये के फ़ोन में आपको एंड्रॉयड सिक्स वर्जन मिलता है, जो मेरे हिसाब से काफ़ी अच्छी बात है। यहाँ पे अगर दूसरी चीज़ की बात करें स्टोरेज की, तो यहाँ पे आप देखेंगे फर्स्ट बूट में, हालांकि फर्स्ट बूट नहीं है, मैंने कुछ एप्लीकेशन इंस्टॉल किए, तो आपको सिर्फ यहाँ पे one point seven five G B की स्टोरेज मिलती है, जिसकी वजह से सिक्स हंड्रेड एटी मैंने ऑलरेडी यूज़ कर दिया हो। और यहाँ पे अगर रैम की बात करते हैं तो रैम बहुत ही कम है इसके अंदर, 512 में से आपको सिर्फ हंड्रेड फोर्टी, फोर्टी फाइव के आसपास जो वो रैम मिलता है। बाकी आप देखेंगे तो आपको वाईफाई, ब्लूटूथ, जीपीएस वगैरह सब कुछ इसके अंदर मिलता है। और दूसरे कुछ ऑप्शन आप देखेंगे नॉर्मली आपको जो एंड्रॉइड सिक्स के मिल जाते हैं। यहाँ पे हम कैमरे की बात करते हैं तो आपको 5 मेगापिक्सल का रियर कैमरा मिलता है, जो कि ठीक ठाक पिक्चर ले लेता है, जिसके लिए आपको बिल्कुल भी उम्मीद नहीं रखनी चाहिए। लो लाइटनिंग तो एकदम से भूल जाइएगा, फिर भी डे, डे में थोड़े बहुत ठीक ठाक पिक्चर ले लेता है। तो ये कोई एकदम से कैमरा सेंट्रिक फोन बिल्कुल भी नहीं है, लेकिन अगर मैं कहूँगा इमरजेंसी में अगर हमें कैमरा यूज़ करना है तो आप जो वो यूज़ कर सकते हैं। तो दोनों कैमरे के सैंपल्स मैं आप लोगों को अपनी स्क्रीन पर दिखाता हूँ, आप अपने हिसाब से देख लीजिए और जज कर लीजिए।
अब यहाँ पे बात करते हैं तो इस फोन की परफॉर्मेंस की। जी हाँ, आप इस फोन के अंदर एप्लीकेशंस यूज कर सकते हैं, जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हैं फेसबुक है, सबवे सर्फर की गेम भी खेल सकते हैं जो कि मीडियम टाइप की गेम है। यूट्यूब एप्लीकेशन यूज करके यूट्यूब के वीडियोस देख सकते हैं और थोड़ी बहुत चीज़ें इसके अंदर एक्स्ट्रा भी जो वो कर सकते हैं। जी हाँ, क्योंकि इतना भी बुरा फोन नहीं है, आपको अच्छा खासा ठीक ठाक स्पेसिफिकेशन दे देता है। तो यहाँ पे आप देखेंगे मैंने यहाँ पे आपको एक फेसबुक का एप्लीकेशन यहाँ पे ओपन करके इस तरीके से दिखा देता हूँ कि फेसबुक इसमें एक्चुअली जो वो कैसा चलता है। लेकिन एप्लीकेशन जब आप ओपन करते हैं तो काफ़ी वक्त लगता है उसको ओपन करने के लिए, क्योंकि इसमें रैम जो वो इतना कम है, इस हिसाब से जो एप्लीकेशन ओपन करने के लिए काफ़ी टाइम लेता है। लेकिन जो है वो ओकेजनली लैग्स में इसमें काफ़ी देख रहा हूँ, बार बार इसके अंदर जो लैग होता है। लेकिन जब एप्लीकेशन ओपन करने के बाद ये ऑटोमेटिकली उसको जो वो रेंडर कर लेता है और धीरे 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 आप देखेंगे तो एप्लीकेशन के अंदर लैग जो वो चले जाती है। आप देखेंगे यूट्यूब यहाँ पे एकदम से जो वो ओपन हो चुका है, लेकिन आप देखेंगे लैग कितना हो रहा है, क्योंकि ये उसको जो है वो बफर करेगा, रेंडर करेगा जो भी, और धीरे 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 जब ये कंप्लीट हो जाएगा पूरा पेज यहाँ पे, उसके बाद आप देखेंगे तो आपका यूट्यूब यानी कि फेसबुक आपका जो है बराबर चलना शुरू हो जाता है। अब यहाँ पे हम कुछ यूट्यूब के वीडियोस प्ले करके आप लोगों को बता रहे थे, क्योंकि यहाँ पे आप देखेंगे मेरा फोर जी वोल्टी का सिम कार्ड यहाँ पे चल रहा है। अगर आपको यकीन नहीं होता है तो मैं यहाँ पे आपको जो है वो सेटिंग्स में जाके दिखा देता हूँ। ऑब्वियसली देखेंगे कि सेटिंग्स तो कितना लेट आता है भाई। यहाँ पे खुल जा सिम सिम खुल जा, हाँ खुल गया। तो यहाँ पे आप देखेंगे सिम कार्ड्स में जाके आपको पहले तो बता रहा था कि फोर जी वोल्टी पे ही चल रहा है भाई, और सिम कार्ड देखेंगे तो जियो का चल रहा है। और बैक हो जा भाई, बैक हुआ, और नीचे की तरफ मोर में हम जाते हैं और यहाँ पे सेलुलर नेटवर्क्स में जाते हैं, और सेलुलर नेटवर्क्स में अगर आप देखेंगे तो एनहांस्ड four G L T mode में चल रहा है। और यहाँ पे आप देखेंगे तो ये L T E, W C D M A, G S M auto यानी कि ये फोर जी मोड में चालू है। तो अच्छी बात है कि आप डायलर में जाके डायरेक्टली जियो के सिम कार्ड लगा के आप कॉल कर सकते हैं, आपको ये जियो जन वाला एप्लीकेशन यूज़ करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। अब बात करते हैं यहाँ पे यूट्यूब एप्लीकेशन की, तो यहाँ पे आप देखेंगे हमने यूट्यूब इस तरीके से ओपन किया है, तो यूट्यूब पे टैप कर दिया, लेकिन ये टैप ओपन अब, अब हो रहा है, तो इसकी यही खासियत है। क्या बात है, हमारा वीडियो सामने आ चुका है। खैर, तो यहाँ पे हम हमारा ही वीडियो प्ले कर देते हैं, और जी हाँ, आप देख सकते हैं फोर जी वोल्टी वाला फ़ोन ट्वेंटी एट हंड्रेड रुपीज़ में चल पड़ा है। बिल्कुल भी आप क्वालिटी की उम्मीद मत करिएगा डिस्प्ले की, कैसी सामने ही रख के देखिएगा। ज़्यादा मैंने आपसे पहले भी कहा था होशियारी करने की ज़रूरत नहीं है। तो आपको कुछ इस तरीके की डिस्प्ले क्वालिटी मिलती है। साउंड की यहाँ पे बात करें,
यानी कि बहुत फास्ट स्टोरेज होगा और काफी सारे फीचर्स इसके साथ फोर के का डिस्प्ले बोला जा रहा था कि इसके अंदर होगा।
स्पीकर का है भाई,
स्नैपड्रैगन 835 का प्रोसेसर होगा और एक्सिनोस 8895 का भी चिपसेट इसके अंदर देखने को मिल सकता है।
हाँ इधर है सामने, तो ये आपका स्पीकर है। फाइल मैनेजर, गैलरी वगैरह नॉर्मल से आपको यहाँ पे जो मिल जाता है। एफएम रेडियो भी इसके अंदर आपको जो वो मिलता है, और यहाँ पे प्ले स्टोर वगैरह आता है। और मैंने कुछ एप्लीकेशन अपने हिसाब से इंस्टॉल किए थे, माई जियो, और यहाँ पे स्पीड टेस्ट भी किया था। स्पीड टेस्ट के बारे में अगर मैं बात करता हूँ तो यहाँ पे आप देखेंगे गैलरी में हम जाते हैं तो मैंने कुछ स्पीड टेस्ट किया था और स्क्रीनशॉट लिया था, तो मुझे डाउनलोड स्पीड काफ़ी स्लो दे रहा था, लेकिन मेरे को यहाँ पे अपलोड स्पीड बहुत ज़्यादा दे रहा था। तो आप यहाँ पे देखेंगे डाउनलोड स्पीड मुझे zero point four six K B यानी कि फोर हंड्रेड सिक्सटी के बी के आसपास दे रहा था, और अपलोड स्पीड मुझे काफ़ी ज़्यादा दे रहा था। मुझे पता नहीं ये क्या राज है इस फोन का, खैर जो भी है। अब यहाँ पे फाइनल टेस्ट कर लेते हैं, सबवे सर्फर की गेम ओपन कर लेते हैं और देखते हैं कि गेम कैसी परफॉर्म करती है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं सबवे सर्फर यहाँ पे चालू हो गई है। एक्साइटेड हूँ मैं काफ़ी यार इस फोन के अंदर। कोड कोर का प्रोसेसर यार इतना भी बुरा नहीं है। तो यहाँ पे आप देखेंगे गेम, अरे क्या बात है, चल पड़ी है। ओहो, तो बिल्कुल भी लैग तो फिलहाल के लिए नहीं हो रहा है, थोड़ा थोड़ा बीच बीच में हो रहा है, लेकिन यहाँ पे तो मुझे अब हाँ होता है, थोड़ा बहुत लैग हो जाता है यार, डर लगता है, ऐसे लैग होगा तो भाई हम तो आउट हो जाएंगे। ओए क्या कर रहा है भाई, अच्छा चल रहा है। खैर तो ये देखिए आप, इस फ़ोन के अंदर सबवे सर्फर अच्छा खासा चल पड़ रहा है। अगर आपको टाइम पास भी करना है कभी कभी सबवे सर्फर की गेम या कुछ इस टाइप की गेम्स अगर आपको खेलना है, देखिए ये लैग का ये नतीजा होता है। जो भी छोड़ो, बहुत हो गया इस फ़ोन का। अब यहाँ पे आपको फाइनल टेस्ट बता रहे थे, यहाँ पे इस फ़ोन से हम यहाँ से इससे इस फ़ोन पे जो हम कॉल करते हैं, तो ये देखो, और यहाँ पे आप देखेंगे फ़ोन बज रहा है जी हाँ। तो हम इसको डिस्कनेक्ट कर देते हैं। तो कॉल करके भी आपको बता दिया कि आप इसके अंदर जो है कॉल भी आसानी से कर सकते हैं। कॉल क्वालिटी काफ़ी अच्छी है, इसमें मुझे बिल्कुल भी इशू नहीं आया था। तो बस दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। ट्वेंटी एट हंड्रेड रुपीज़ के अंदर अगर आपको एक ऐसा फोर जी वोल्टी फ़ोन चाहिए जो कि एक अच्छा खासा काम कर लेता है, ज़्यादा एक्सपेक्टेशंस उम्मीद हमें नहीं रखनी चाहिए इस प्राइसिंग के फ़ोन से, तो मेरे हिसाब से अगर आपको खरीदना है तो डिस्क्रिप्शन में आपको इसकी लिंक दिया हूँ, शॉपक्लूज से आप इसको ऑर्डर कर सकते हैं। ट्रस्टेबल है, मैंने तो किया, मुझे मिल गया ये। खैर आप इसको जो वो कैश ऑन डिलीवरी से भी मंगा सकते हैं, मैंने कैश ऑन डिलीवरी से ही जो वो मंगाया था। उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। इसे चीपेस्ट फोन के भी हमको जो वो अनबॉक्सिंग करने चाहिए और देख लेने चाहिए कि इसके अंदर भी कितने जो वो पावर होते हैं। तो मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में एक नए वीडियो के साथ। Till then have a great day and always keep smiling.